नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं नितिन कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Lucent Classes में। तो दोस्तों आज हम लोग करंट अफेयर के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिए दोस्तों इसी तरह हमसे। तो चलिए इस पर चर्चा करते हैं। 24 मई का करंट अफेयर है दोस्तों, और लाइक करते जाना दोस्तों वीडियो को और शेयर जरूर करना। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है कि जो जीडीपी है इंडिया का 20 और 21 में year according to the RBI वो निगेटिव रहेगी, क्योंकि ऐसा शक्तिकांत दास जो हमारे गवर्नर हैं आरबीआई के, उनका मानना है कि जो आर्थिक मंदी के कारण इकोनॉमिक हमारा स्लो डाउन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि आरबीआई के गवर्नर कौन है। तो अभी मैं जैसे कि पहले बात किया कि शक्तिकांत दास जो है आरबीआई के गवर्नर हैं, तो ये हमारे आप इमेज देख सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यूएस सीनेट ने किन कंट्री के कंपनी को हटाने की बात की गई है अपने स्टॉक एक्सचेंज के लिस्ट में? तो बता दें कि चाइनीज़ कंपनी है जिन्होंने ये हटाने की बात कही, कही है। इसको विस्तार से अगर मैं बात करूँ तो यूएस सीनेट ने चीन की कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज से हटाने का विधेयक और प्रतिनिधि सभा में पेश किया है दोस्तों। पीएम मोदी ने वेस्ट बंगाल को कितना रिलीफ पैकेज का ऐलान मतलब अनाउंसमेंट किया है पीएम मोदी ने ड्यू टू साइक्लोन स्टॉर्म, जो हमारा चक्रवात तूफान आया था जिसका नाम अफान था, उनमें बहुत तबाही मची थी वेस्ट बंगाल में, जिनके कारण बहुत नुकसान हुआ गवर्नमेंट को। तो उसके लिए पीएम मोदी ने 1000 करोड़ रुपए का राहत पैकेज का अनाउंसमेंट किया है वेस्ट बंगाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, तो गोविंद राजलू को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास का चेयरमैन चुना गया है दोस्तों, ये आप इमेज देख सकते हैं। इंटरनेशनल टी डे कब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और कब ऑब्जर्व किया गया, तो देखिए एवरी ईयर ऑन 21 मई को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल टी डे। किन कंट्री के बीच बीच एग्रीमेंट साइन हुआ है 5 पोर्ट और 2 प्रोटोकॉल रूट के? तो बता दें दोस्तों जो इंडिया और बांग्लादेश है उनके बीच ये एग्रीमेंट हुआ है 5 नए पोर्ट के बारे में और न्यू प्रोटोकॉल रूट के बारे में दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो who appointed as a new chairman of the Steel Association of India, तो दिलीप ओमेन जो हैं हमारे न्यू चेयरमैन हैं स्टील एसोसिएशन ऑफ इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जो पीएम मोदी है वो जो इंडियन गवर्नमेंट है कितना एग्रीमेंट साइन किया है वर्ल्ड बैंक में, तो बता दें दोस्तों 750 मिलियन डॉलर का एग्रीमेंट टोटल साइन हुआ है हमारे भारतीय सरकार द्वारा वर्ल्ड बैंक से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंटरनेशनल म्यूजियम डे हमेशा हर एक साल 18 मई को दोस्तों मनाया जाता है। इसका थीम मेन ये है कि इक्वलिटी, डाइवर्सिटी एंड इल्यूजन है। तो ये हमारा जो था आज का Current Affairs था दोस्तों। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा और अच्छा लगे तो इसे शेयर करें और लाइक करें दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।